हे फ्रेंड्स, मैं हूं आशुतोष चांद। मैं आपको सिखाता हूं साइंस एक्सपेरिमेंट और डेली डिवाइसेस को रिपेयर करना, जिसमें मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं। हम आपको इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेरिमेंट से जुड़ी हुई वीडियोस हमारे channel creative science workshop में प्रोवाइड कराते हैं। फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पावर सप्लाई को। पावर सप्लाई, मेरे पास दो पावर सप्लाईज हैं। ये फ्री डिश जो सेटअप बॉक्स होता है उसकी है। तो पहले इनके कंपोनेंट को डिस्कस कर लेते हैं। जो पहला कंपोनेंट होता है वो होता है फ्यूज़। तो जब करंट यहाँ से प्लग में से इसमें आता है तो पहले फ्यूज में आएगा, फ्यूज के बाद common module coil. Common module होता क्या है, ये कॉमन मॉड्यूल कॉइल मैंने जब चोक का जो टॉपिक था उस पर डिस्कस किया था, जिसमें चार टर्मिनल्स होते हैं और दो इनपुट दो आउटपुट होते हैं। तो फ्यूज की तरह ये भी काम करता है। अगर यहाँ पर कोई फॉल्ट आती है तो ये हमारा जो कॉमन मॉड्यूल कॉइल है इसका वायर जो है वो शॉर्ट हो जाएगा और ये हमारा सर्किट जो है ओपन सर्किट हो जाएगा। तो कॉमन मॉड्यूल कॉइल से करंट हमारा होकर जाता है डायोड में से, और डायोड से इस रेजिस्टेंस में और हमारा कैपेसिटर में। इसके बाद ये सप्लाई इन रेजिस्टेंस में से होकर हमारी जाती है हमारी इस आईसी में, इसको बोलते हैं रेगुलेटर आईसी। और ये जो कैपेसिटर है इसके सब्सटेंस कैपेसिटी के लिए हैं, जो इसको चलाना होता है उसके लिए जो इसको रनवे चाहिए होता है उस पर ये यूज़ होते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं इसको कहते हैं इंटरफेस कैपेसिटर। इंटरफेस कैपेसिटर जो होता है उसका काम ही यही है कि अगर कोई सर्ज वगैरह आ जाए तो उसके लिए ये इंटरफेस कैपेसिटर होता है, उसको कन्वर्ट करेगा या फिर उसकी कैपेसिटी उससे ऊपर आ जाता है तो ये ख़राब हो जाएगा और हमारा फ्यूज रेजिस्टेंस उड़ जाएगा। उसके बाद हमारा सप्लाई जो होता है, सप्लाई हमारी आती है ट्रांसफार्मर में। ट्रांसफार्मर से हमारी सप्लाई लो वोल्टेज होकर के हमारी इस सर्किट में आती है और ये तरह तरह के डायोड्स लगे हैं। इन डायोड से हमारा जो करंट आउटपुट जो आ रहा होता है उसको डीसी बनाया जाता है। डीसी बनाने के बाद में ये जो करंट होते हैं ये हमारे आते हैं कैपेसिटर्स में। कैपेसिटर्स में जिस कैपेसिटी का जो आउटपुट हमें लेना होता है उसी के हिसाब से कैपेसिटर लगाते हैं यहाँ पर। तो हमारा एक लगा है पच्चीस पच्चीस वोल्ट बाईस सौ माइक्रोफैरेड का, दूसरा दो सौ बीस माइक्रोफैरेड पच्चीस वोल्ट, और फिर उसके बाद 25 वोल्ट 220, नहीं सॉरी सारे ही लगे हुए हैं उस हिसाब से। ये केवल करंट फिल्ट्रेशन के लिए लगाए गए हैं। और ये एक लगी है चोक कॉइल। उसके बाद इस करंट को इस ट्रांजिस्टर के माध्यम से भेजा जाता है हमारे ऑप्टो कपलर जो लगा होता है, ऑप्टो कपलर यहाँ से फीडबैक देता है इस ड्राइवर आईसी को। उसी के हिसाब से ये इस सर्किट का जो वोल्टेज होता है उस सर्किट से वो रेगुलेट करती रहती है। जिस पे इस पे जो वोल्टेज आ रहा है उस आईसी को पता चल रहा है, जबकि ये दोनों जो हमारे पार्ट हैं वो सेपरेट हैं। इसका करंट उस पर नहीं जा रहा है, उसका करंट इस पर नहीं आ रहा है। ट्रांसफार्मर के माध्यम से जो करंट आता है वो सेपरेट होता है और आइसोलेटेड बोलते हैं जिसको। हमें शॉक नहीं लगेगा इस पार्ट में, और ये पार्ट हमारा जो होता है वो एसी होता है, यहाँ पे शॉक लगता है। वैसे देखा जाए तो डायोड के बाद करंट हमारा जो होता है डीसी होता है, लेकिन वो हमारा आइसोलेटेड करंट नहीं होता है, इसलिए हमको यहाँ पर शॉक लगता है। आप ये मत सोचिए कि यहाँ पर डायोड लगा दिए और हमारा जो करंट है वो डीसी हो गया, अब हमें शॉक नहीं लगेगा। ये जो वोल्टेज यहाँ पे होता है वो हमारा आइसोलेटेड वोल्टेज नहीं है, यहाँ पे हमको शॉक लगेगा। अब देख लेते हैं फ्रेंड इनकी कुछ रिपेयरिंग्स के बारे में। तो सबसे पहले क्या होता है, ये ख़राब कब होते हैं। पहला जो प्रॉब्लम होता है वो हमारा होता है एल एन बी वायर से। एल एन बी के जो वायर निकले हुए हैं सेटअप बॉक्स से, अगर वो आपस में कहीं जोड़ा आपने लगा रखा है, वो आपस में कहीं टकरा जा रहे हैं, छू जा रहे हैं, तो हमारा ये जो 24 वोल्ट की जो सप्लाई होती है, 24 वोल्ट की जो सप्लाई आउटपुट होती है, ये हमारी आती है एल एन बी में। तो बाय द वे अगर आपकी कोई फॉल्ट आती है और एल एन बी वाले वायर कहीं टकरा जाते हैं तो हमारा ये इस पार्ट में ओवरलोड हो जाएगा, और जैसे इस पार्ट में ओवरलोड हो जाएगा इस साइड के कुछ कंपोनेंट्स ख़राब हो जाते हैं। जब हमारा ओवरलोड होगा तो पहले तो हमारा इसका कोई एक कैपेसिटर जो 24 वोल्ट पे लगा हुआ है वो फटेगा। उसके बाद ये डायोड में से हमें चेक करने हैं कि कोई डायोड तो नहीं ख़राब हो गया है, क्योंकि ऐसा होता है कि जब दोनों वायर्स आपस में टकरा जाते हैं तो जो हमारा वोल्टेज रेगुलेशन होता है वो उसकी जो वोल्टेज होती है किसी वायर पे ज़्यादा, किसी पे कम, किसी पे एम्पियर कम ज़्यादा, कुल मिला के उसका जो करंट या वोल्टेज होता है वो सारा डिसबैलेंस हो जाता है सारा, और कोई ना कोई कंपोनेंट ख़राब हो जाता है। ओवर वोल्टेज में अगर यहाँ पे कोई इस पार्ट में कोई रेजिस्टेंस ख़राब हो जाता है तो हमें आउटपुट कुछ भी आउटपुट नहीं मिलेगी और हमारा जो पावर सप्लाई है वो डेड कंडीशन में होगा। ट्रांसफार्मर अगर जल जाता है तो भी हमारा जो पावर सप्लाई है वो डेड कंडीशन शो करेगा। और अगर यहाँ पर कोई वोल्ट कोई कैपेसिटर हमारा ख़राब हो जाता है तो हमें लो लो वोल्टेज करंट मिलेगा और ऑन ऑफ की प्रॉब्लम हो रही होगी हमको। और ये जो कैपेसिटर देख रहे हैं, बड़ा वाला कैपेसिटर, अगर ये कैपेसिटर ख़राब हो जाता है तो हमारा पावर सप्लाई डेड कंडीशन में आएगा। और अगर ये पावर ये कैपेसिटर अगर ख़राब हो रहा है तो इसका मतलब है कि हमारे जो ड्राइवर सर्किट है उस पर कोई प्रॉब्लम है। ज़्यादातर जब हमारा ड्राइवर सर्किट का ये जो रेजिस्टेंस होता है, ये Red red green silver colour का। ये जब रेजिस्टेंस हमारा उड़ता है तो हमारा जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है three three into ten to power five, ये रेजिस्टेंस जब हमारा ख़राब हो जाएगा तब हमारा कैपेसिटर कैपेसिटर भी हमारा ख़राब हो जाएगा। और दूसरी कंडीशन, जब हमारा ओवर वोल्टेज आता है तो ओवर वोल्टेज की वजह से हमारा कॉमन मॉडल कॉइल उड़ेगा। कॉमन मॉडल कॉइल जब उड़ेगा तो हमारे ये चारों डायोड, वैसे चार नहीं, ये दो नंबर और ये तीन नंबर, ये डायोड हमारे फॉल्ट आती है। तो आप चारों ही चेक कर लीजिएगा, कॉमन मॉड्यूल कॉइल भी चेक कर लीजिएगा और डायोड भी, इसको भी चेक कर लीजिएगा फ्यूज को। ये चारों पार्ट आपको चेक करने हैं। और उसके बाद खास ये वाला जो रजिस्टेंस है three three into ten to power five का, इसको आप ज़रूर चेक करें। और इस पार्ट में ज़्यादातर इसमें पावर सप्लाई में डायोड की प्रॉब्लम ही आती है, तो आप डायोड सारे चेक कर लें। और डायोड तो आपको चेक करना पता ही होगा, वन साइड रीडिंग आएगी, सेकंड साइड एक साइड रीडिंग नहीं आएगी। अगर आप रेड की प्रोप इस तरफ रख के चेक कर रहे हैं, रेड की प्रोप इस तरफ और ब्लैक की प्रोप इस तरफ, तो एक बार रीडिंग आएगी एक साइड और सेकंड साइड जब आप प्रोप बदलेंगे तो रीडिंग नहीं आएगी, या फिर एक सिंगल साइड बीप आएगी और दूसरी साइड बीप नहीं आएगी। ये तो हमारा हो गया डायोड चेक करने का। जो कॉमन मॉड्यूल कॉइल होता है, इनपुट पे रखेंगे और आउटपुट पे रखेंगे, सामने सामने के जो जो पॉइंट होंगे तो हमें आउटपुट मिलनी चाहिए दोनों पे। अगर आउटपुट नहीं मिल रही तो हमारा कॉमन मॉड्यूल कॉइल ख़राब हो चुका है। और जो हमारा इंटरफेस कैपेसिटर होता है, इस पर कंटिन्यूटी शो नहीं करना चाहिए, नहीं तो हमारा कॉमन कॉमन मॉड्यूल कॉइल और इंटरफेस कैपेसिटर दोनों ही ख़राब होते हैं। मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको काफ़ी नॉलेज दे, दे दी है। अब मैं अगले वीडियो में आपको इसकी रिपेयरिंग करके दिखाऊंगा, जिसमें आपको पूरी नॉलेज दूंगा मैं पावर सप्लाई की। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।